दोस्तों मुन्ना एलसे डिया डियो में सौगत है मैं मुन्ना रजा दोस्तों आज का टॉपिक है हमारी पीछली वीडियो जो बनी थी कि से हम कुछ स्मार्ट बोर्ट जो होती है उसका बैक अप कैसे लेते है तो हमने वो उस वीडियो को बनाया था एक HDMI केविल से हमने कानेक्शन किया था तो बहुत सारे का कॉल आया मेरे पास बहुत सारे ने चाहा कि सर अब उस HDMI केविल का कानेक्शन बताइए मैं नहीं कर पा रहा हूं तो यह कानेक्शन कोई इतना कठीन नहीं है बहुत ही यह हमने सोचा कि आप लोग जानते होगी प्रोग्रामर जो चलाते हैं फिर भी आप लोग का डिमान का अनुसार मैं यह वीडियो दे रहा हूं कि ताकि आपको कोई तकलिफ ना हो और मन में कोई संका पैदा ना हो बहुत सारे फेक वीडियो के वज़ा से संका मन में चला आता है लेकिन मैं नहीं चाहता हूं कि आप लोग कोई मन में सक रखे ठीक है तो देखिए इस कानेक्शन करने के लिए एक हमको HDMI सोकेट चाहिए यह पुरानी से आप उसको रिकावर कर सकते हैं या मार्केट में भी इसको पर्चेस कर सकते हैं यह हमारी मेल बोलकर आती है और इस तरह से रहेगा दिखने में और हम लोग 3 वायर लेंगे ठीक है और तीन वायर लेंगे और यह हमारी आठी 809F जो है यह हमारी प्रोग्रामर है और इसको कनेक्शन करने के बाद हम इस सोनी में इसको वर्क करके देखेंगे क्या कि यह डिरेक्ट हो रहा है नहीं क्योंकि इसमें व्यजिये नहीं है ओके दोस्तों तो हम लोग आगे बरे और टॉपिक को आगे बराए इससे पह कि मैं यी भीडियो अबलोट करने के बाद भी मुझत के लिए रवान्य होंगा और और कोलकाते के लिए आफ इस नम्मर पर की और कोल करें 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 करा सकते हैं यह करा लेजिए और हैदराबाद के लिए आप इस नमबर पर जाकर सिट बुक करा सकते हैं हैदराबाद में हिंदी एन तेलगू यहनी हिंदी में ट्रेनिंग होगी तेलगू में ट्रांसलेट किया जाएगा अगर जिसको नहीं मालूम है तो हम लोग टॉपिक पहें समय नुक्सान न करें हम लोग इसको चस्पानовых संपर इसके लिए विडियो अपको बहुत बहुत-बहुत-शॉडी आपके बहुत ही ही है फिर भी आप लोग को जनकारी नहीं है तो आप इसको कनेक्शन करना जान देते तो यह HDMI जो की 19 फिन की होती है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, इगारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सतरा, अठारा, उन्निस यानि यह जो श्टार्टिंग पिन एक है और अन्तिम पिन उन्निस है हमको इसको सॉल्डरिंग करना है पंदरा, सोला, और अठारा यानि हमारी पंदरा में होगी एससी एल यह हमारी पंदरा एससी एल उसके बाद हमारा कनेक्शन होगा यहाँ पर दिखाएए और उसके बाद एक हो जाएगी हमारी ग्राउण दोस्तों यह हमारा पंदरा सोला सतरा अठारा और उनिस आपको यहाँ पर दिखाएए दे रहा होगा इस तरह से आपको कनेक्शन करना है यह वाली हमारी हो गई यह वाली हमारी हो गई ग्राउण और यह वाली हमारी निली वाली हो गई एस डी एल और इसकी यह फरून की कनेक्शन है और इसकी पीछे का कनेक्शन है पीछे में एक छोर कर यानि हमारी आठारा नंबर छोर कर ठीक है इस तरह से आपको कनेक्शन कर लेना होगा और कर लेने के बाद अब चले जाना होगा बोर्ड पर तो यहाँ पर बोर्ड में आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर इसकी भीजिये नहीं है यह सोनी की मदर बोर्ड है जो की भीजिये नहीं है और हमको सेरियल प्रिंट की जरूरत है तो इसकी भीजिये नहीं है लेकिन यहाँ पर एक सौकेट दिखाई दे रहा होगा और ठीक सौकेट की इस बाजू में हमको एक टेस्ट प्रिंट दिखाई दे रहा होगा यह हमारी HDL और SCL और एक ground यहाँ पर तीन है हम यहाँ पर यह वाली connection करेंगे ठीके यह वाली connection करने के बाद एक बार आपको हम serial print दिखाने के लिए कोशिज करेंगे कि यह connection सही है तो दोस्तों हमने connection कर चुका हूँ आप देख सकते हो AHDL और AACL और A ground और यहाँ पर भी हमारी programmer भी इसी तरह से है और यह हमारी connection जो आपको दिखाई दे रहा है और अब हम लोग programmer पर जाने के लिए अपनी laptop पे चले जाएंगे और यहाँ पर हम अपनी F को open कर लेंगे और यह F हमारी run करने के लिए तैयार है तैयार होने के बाद अब हम जाएंगे parameter setting और parameter setting के जाने के बाद अब यहाँ पर हम sequence को type करेंगे यह वाली हम sequence रखेंगे जो hda 15 और hdr 12 और इस sequence को रखने के बाद अब हम यहाँ पर save कर देंगे और save करने के बाद अब हम चले जाएंगे serial print serial print को हम click करेंगे और click करने के बाद अब इस board को हम अपनी line देंगे और इस board को line देने के साथ यहाँ पर दिख रही है कि यह हमारी जो serial print है जो हमको information दिया है ओके दोस्तों इसी तरह से यह connection होगी ओके बाई हर्ण हर्ण